गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, मैं हूं आपके एजुकेटर PURNIMA सिंह। हम करेंगे वर्कशीट नंबर 74, इंग्लिश की वर्कशीट है, क्लास नाइन्थ की, 27 जनवरी की। तो यहाँ पे चैप्टर है इफ़ आई वर यू, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, एक पर्सन होता है जिरार्ड, ठीक है। तो ये अपने आप को मरने से बचाता है क्योंकि एक पर्सन होता है, एक क्रिमिनल होता है जो इसके घर में चला आता है। उस टाइम पे जब वो पर्सन जब इसके घर में आता है, इंट्रूड करता है, तो ये घर से निकलने ही वाला होता है, लेकिन जब वो इसको हैंड्स अप करने के लिए बोलता है तो समझ में आ जाता है कि हाँ भाई जो ये पर्सन है, गन जो इसके ऊपर पॉइंट करता है, तो इसको समझ में आता है कि हाँ भाई ठीक है, ये पर्सन क्रिमिनल है और बहुत आराम से बातें करता है। तो इसे कहता है कि अगर मैं होता ना, तुम मुझे मारना चाहते हो, मतलब वो क्यों मारना चाहता है इसको, क्योंकि उससे क्या हो गया होता है कि पहले वो एक जॉब किया करता था, हालांकि वो ज्वेलरी चुराया करता था, लेकिन उसके पास जॉब होती थी, नॉर्मल लाइफ जीता था, लेकिन उससे गलती से एक पुलिस वाले का मर्डर हो गया होता है, तो तब से उसके ना पीछे एक मर्डर हो गया होता है, तो पुलिस उसके पीछे रहती है तब से, तो तब से वो जॉब ही नहीं कर पा रहा था। तो वो सोचता है कि जिरार्ड को मार देगा, क्योंकि जिरार्ड ना एक मिस्टीरियस पर्सन था, ज़्यादा लोग पूछेंगे भी नहीं, और आराम से जिरार्ड की आइडेंटिटी लेगा और आराम से जिएगा, ठीक है। तो जिरार्ड कहता है कि, अ, your idea is to elude the police by killing me and taking on my identity. तो वो कहता है हाँ, yes I like the idea, लेकिन वो कहता है कि तुम ऐसा कर नहीं पाओगे, क्योंकि अगर, अ, क्योंकि मैं भी जो हूँ एक क्रिमिनल ही हूँ, और, अ, मैं देखो मैंने भी यहाँ पे, मेरे पास यहाँ पे एक, मतलब दूसरा भेस डिस्गाइज, यानी कि दूसरे भेस में आना यहाँ पे रखा हुआ है, दूसरा भेस लेने के लिए, और यहाँ पे गन भी रखी है, यहाँ पे मूछें भी रखी हैं, तो ये सब लगा के मैं भी यहाँ से भागने वाला हूँ पुलिस को बेवकूफ़ बना के। तो वो कहता है चलो दोनों भागते हैं। तो वो क्या करता है, उसको बहाने से कहता है गैराज में से आप अपना गाड़ी निकाल लो। गाड़ी निकालने के लिए जब वो जाता है तो देखता है कि वहाँ पे, अ, एक, अ, देखा जाए तो एक सीक्रेट डोर होता है, ठीक है, वो कबर्ड होती है, उस अलमीरा में उसको बंद कर देता है सीक्रेट डोर में, ठीक है, और उसके बाद वो पुलिस को कॉल कर देता है। तो इस तरीके से वो खुद बचता भी है और क्रिमिनल को पकड़वाने में हेल्प भी करता है अपनी क्लेवरनेस से। तो चलिए इसमें देखेंगे, choose the option that is the, uh, not true. देखो ये क्वेश्चन बड़ा मुझे कंफ्यूजिंग लग रहा है, क्योंकि कंफ्यूजिंग क्या लग रहा है, इसमें ऑप्शन ठीक से नहीं दिए गए हैं। The intruder was a crook, इसने कहा है कि नोट ट्रू बताना है पहली बात तो। इंट्रूजर, इंट्रूडर जो था क्रुक था, ठीक है, हाँ भाई वो क्रुक था, क्रुक यानी कि या तो बेईमान व्यक्ति या फिर क्रिमिनल, ये तो था, ये तो सही हो गया, तो ये तो आंसर में नहीं आ सकता। Intruder didn't want to kill Gerard, तो ये हमें पता है कि हाँ भाई ये गलत है, है ना, वो मारना चाहता था उसको। Gerard gave the intruder a surprise by telling him about his plan. तो यहाँ पे देखा जाए तो हमारा थर्ड भी ठीक ही है, है ना। तो यहाँ पे कह सकते हैं कि यहाँ पे थर्ड भी, अ, ठीक है। यहाँ पे Gerard's packed bag and the gun made the intruder suspect him. Gerard ने पैक किया बैग और गन, अ, जो था मतलब सस्पेक्ट करने के लिए कह सकते हो कि सस्पेक्ट नहीं किया था, बल्कि उसकी हेल्प की थी उसकी स्टोरी फ्रेम करने में। बट चलो अगर फोर्थ को भी हम माने कि चलो गलत है, तो Gerard and intruder had the common habit of, दोनों के पास गन भी थी और दोनों अपनी अपीयरेंस को डिस्गाइज भी करते थे, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो इस क्वेश्चन में कोई भी ऑप्शन ठीक नहीं बैठ रहा है, क्योंकि पहला तो सही ही है, ये गलत हो जाता है, ठीक है। थर्ड भी यहाँ पे नहीं आ सकता है, तो हम मोटा मोटा अगर हम आंसर लगाएँ अगर ऐसे करके कि डायरेक्ट आंसर्स नहीं है तो सेकंड एंड फोर्थ आंसर आप लगा देना, ठीक है। अब चलते हैं, वो कहता है कि ना मैं संडे स्कूल, तुम क्या मुझे ये सोच रहे हो कि मैं संडे स्कूल टीचर हूँ, ठीक है, मैं खुद एक क्रिमिनल हूँ। तो यानी कि संडे स्कूल टीचर हम्बल हो सकता है, ऑनेस्ट हो सकता है, इनकरप्टेबल हो सकता है, लेकिन डिसऑनेस्ट नहीं हो सकता। तो आंसर हमारा ये हो जाएगा। अब ये आपके थोड़े से वैसे क्वेश्चंस हैं जो आपको फोर्टी टू फिफ्टी वर्ड्स में लिखने हैं। ये वाले क्वेश्चन थ्री से लेके थर्ड से लेके आपको सेवेंथ तक, सिक्स तक जो हैं ये फोर्टी टू फिफ्टी वर्ड्स में, एंड सेवेंथ एंड एट्थ आपको hundred to one twenty words में लिखने हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको लिखने के लिए। ओके, तो थर्ड क्वेश्चन है हमारा, what was Gerard profession, how can you say so. एक तो पहली बात तो आपका बताया नहीं हुआ है, हमें खुद ही एज्यूम करना है कि उसका प्रोफेशन क्या था। तो हम मान सकते हैं ड्रामा या थिएटर में उसका प्रोफेशन रहा होगा, क्योंकि उसके पास नकली मूछें थी और बे दूसरा वेश धारण करने का एक वो था। तो यहाँ पे कह सकते हैं Gerard profession was related to drama and theatre. He was wearing a disguised outfit, false moustache, a hat and had other props which are usually used in a play on the stage at home in a bag. He said about having a sympathetic audience while talking to the intruder. तो वो मतलब उसका ड्रामा या थिएटर जो है रहा होगा, और हम ये कैसे कह सकते हैं ये नीचे हमने बता दिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, why had the intruder been running around places. वो क्यों दौड़ा फिर रहा था कहीं कहीं पे? Intruder been running around the places because something went wrong, कुछ गलत हो गया था। ही किल्ड अ कोप, गलती से जो था एक किल, जो एक कोप यानी कि एक पुलिस ऑफिसर को उसने मार दिया था। Before that he use to do a job in town, उससे पहले वो एक जॉब करना, जॉब करता था टाउन में। But since then he had done nothing but dodge and now want to steal Gerard's identity to live. ठीक है, तो अब वो जिरार्ड की आइडेंटिटी को चुराना चाहता था। Why did intruder choose Gerard as the man whose identity he wanted to take? Intruder told Gerard that he saw him he saw him in town and listened to the talks Gerard's and had with only two people. वो कहता है कि जिरार्ड की और उस दो लोगों की बातें उसने सुनी थी and came to assume that Gerard was mysterious, और उसको पता लगा कि जिरार्ड खुद मिस्टीरियस है, अकेला रहता है, hence it would be easy for him to take और आसानी से कोई उसके बारे में पूछेगा नहीं तो आसानी से वो उसकी आइडेंटिटी ले सकता है। Gerard successfully convince the intruder into believing him. Gerard आसानी से जो इंट्रूडर था उसको मना लेता है कि भाई मैं भी क्रिमिनल हूँ। तो जिरार्ड ने एक स्टोरी वेब की, यानी कि वेब्ड मतलब बुनी, a false story around that was available to him at that moment to convince the intruder that he was also a man on the run. वो भी दौड़ा दौड़ा भा, वो भी भाग रहा भाग ही रहा है। As the phone rang he made intruder believe that police was after him and his man has called to warn him. वो कहता है कि फ़ोन आया है कि भाई पुलिस उसके पीछे है और उसके आदमी उसको वॉर्न करने के लिए ही कॉल कर रहे हैं। अब यहाँ पे आपके बड़े वाले क्वेश्चन का आंसर लिखेंगे। Write in the brief about the characteristic of intruder and Gerard, how are they different from each other. तो देखो, Gerard is fearless, well educated man who worked his way out of a very dangerous situation by the play of his words while being mindful of what was available to him in his home. तो काफ़ी एजुकेटेड था, काफ़ी क्लेवर था और जो भी आसपास में रखा हुआ था उसी से उसने एक स्टोरी बना डाली। He also has a convincing capability, यानी कन्विंसिंग कैपेबिलिटी, कन्विंस करना मतलब किसी को मना लेने की कैपेबिलिटी थी उसमें, तो ताकि वो, इसीलिए वो क्रिमिनल को बिलीव करवा पाया कि भाई मैं भी एक क्रिमिनल हूँ। It shows his brilliance when he manage to lock the intruder, और उसने जब तो ब्रिलियंट ही काम कर दिया जब उसने लॉक कर दिया इंट्रूडर को कबर्ड में, ठीक है, getting rid of his gun. He is witty, चालाक था, and he mention he will use this incident as a plot in the next play. और उसने कहा कि अब ये वाला जो इंसिडेंट हुआ है मेरे साथ, ये नेक्स्ट हमारा जो ड्रामा होगा, प्लॉट होगा, उसमें मैं यूज़ करने वाला हूँ। The intruder is also a smart man as he manage to live so far even after killing a policeman. वो भी स्मार्ट ही आदमी था क्योंकि भाई अभी तक वो जी रहा था, जेल में नहीं जा पाया था। And has done his research about the Gerard. He is also fool, वो फूल भी था, who was outsmart and pushed in the cupboard by a man who came to kill. मतलब वो जिससे वो मतलब मारने आया था उसने उसको कबर्ड में बंद कर दिया। Because of his over confidence and boastful nature, ठीक है कि मैं तो तुम तुम्हें मारने आया हूँ, तुम्हारी आइडेंटिटी ले लूँगा। बोस्टफुल होता है कि डींगे मारने वाला नेचर जो था। He fail to do what he came to do, उसने वो वो नहीं कर पाया जो वो करने आया था। Instead confessed of his crime and got locked when all he plan was to be a free man once again. अब अगेन 120 से 200 वर्ड्स तक का आपको आंसर, 100 से 20 200 तक का आपको आंसर लिखना है। What do you think might have happened if intruder had succeeded, अगर इंट्रूडर जो था सक्सेसफुल हो गया होता अपने प्लान में तो क्या हुआ होता, यानी कि जिरार्ड मर गया होता, ठीक है। As per the play intruder has been shown as a smart over confident criminal who has been surviving as a jewel robber, ठीक है। He has been absconding from police, absconding मतलब भागना, आफ्टर किलिंग वन और one of the policeman. If he would have been successful in killing Gerard, अगर वो सक्सेसफुल हो गया होता, he wouldn't have survived for long.
As he thought, because although he had same height, built like Gerard, was planning to uh, imitate his voice, he was wrong to assume that Gerard was a loner. उसको लग रहा था कि जिरार्ड जो है अकेला रहता है। If Gerard would have gone missing, not present uh, to present in his play props, someone would have informed the police and then intruder would have been easily caught. He wouldn't have been able to run away this time and would be charged for two murders. ठीक है बच्चा, तो ये हो गया हमारा आज का जो है वर्कशीट। अभी देखो आप लोगों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही बढ़िया ऑफ़र ये है कि रिपब्लिक डे पे अनअकैडमी ऑफ़र लेके आया है। बारह महीने के सब्सक्रिप्शन पे आपको छः महीने का सब्सक्रिप्शन फ्री मिल रहा है, यानी कि अट्ठारह महीने तक आप पढ़ाई कर सकते हो। आ, और यानी कि पहले आप उतने ही रुपए में बारह महीने में बारह महीने के लिए आपको सब्सक्रिप्शन मिलता, अभी अठारह महीने के लिए मिलेगा। अब इसमें क्या है, आ, जैसे अभी आपके तीन महीने बाद एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएँगे तो आपके जो पंद्रह महीने का सब्सक्रिप्शन है आप अपने इलेवेंथ क्लास के सिलेबस के लिए यूज़ कर सकते हैं, सॉरी टेंथ क्लास के सिलेबस के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो आपको सब्सक्रिप्शन मिलेगा नाइन्थ क्लास का, टेंथ क्लास का, इलेवेंथ क्लास का, ट्वेल्थ क्लास का। ठीक है बच्चा, तो नाइन्थ का तो आप तीन महीने में ये भी आपके टर्म वन हो जाए, टर्म टू हो जाएँगे, तो अगला सब्सक्रिप्शन जो होगा आपका, जो मतलब जो फर्दर महीने बच जाएँगे वो टेंथ क्लास में कन्वर्ट हो जाएँगे। तो इससे क्या रहेगा, आ, आप लोगों को बहुत बेनिफिट हो जाएगा। अभी देखो, अगर आप PURNIMA10 कोड लगाते हो, ठीक है, इसको ख़रीदते वक्त, तो आपका इतना सस्ता ये कोर्स पड़ जाएगा जितना आपका ट्यूशन फीस भी नहीं। PURNIMA10 अगर आप कोड लगाएँगे तो टेन परसेंट आपको ऑफ मिलेगा। अब देखो, नॉर्मली अगर आप एक ट्यूशन क्लास में जाते हैं तो आपके सात सौ आठ सौ रुपये एक, एक सब्जेक्ट के लगते हैं। अगर आप दो सब्जेक्ट पढ़ें, तीन सब्जेक्ट पढ़ें तो भी आपके इक्कीस सौ रुपये तक लग जाते हैं। लेकिन अनअकैडमी पे आप ऑल सब्जेक्ट्स, ठीक है, ऑल सब्जेक्ट्स जो है एक ही साथ पढ़ सकते हैं और सिर्फ पढ़ नहीं सकते हैं, अपने डाउट पूछ सकते हैं। अनअकैडमी का रेज ए हैंड फीचर जो है उससे आप टीचर को कॉल कर सकते हैं जब क्लास चल रही होती है। अपनी बुक में से फ़ोटो लेके टीचर को भेज सकते हो कि ये वाली लाइन नहीं समझ में आ रही है। अपने क्वेश्चन का फ़ोटो लेके भेज सकते हैं, ये वाली लाइन नहीं समझ में आ रही है। तो ना काफ़ी अच्छा ये फीचर है अगर आप पढ़ने वाले बच्चे हो तो। ग्यारह सौ पच्चीस में एक तरीके से आप देखो पाँच सब्जेक्ट जिसमें आपको PDF, notes, live doubt solution ये सब प्रोवाइड किया जाएगा। तो जैसे ही आप गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक, क्लिक करेंगे तो आपको गोल चूज़ करना है। गोल है आपका सी बी एस ई, या अगर आप यूपी बोर्ड से हैं तो आई सी एस ई, या फिर किसी और बोर्ड से हैं तो वो नाम, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे सी बी एस ई हो गया। उसके बाद आप कौन सी क्लास में हैं, नाइन्थ क्लास में, नाइन्थ क्लास के लिए ख़रीद रहे हैं तो आप परचेज़ कर लेंगे नाइन्थ क्लास का। And after that what you will do is, उसके बाद सेलेक्ट कर लेंगे आइकॉनिक या फिर प्लस का सब्सक्रिप्शन। ओके बच्चों, तो कोड आपको PURNIMA10 लगाना है टेन परसेंट डिस्काउंट के लिए। काफ़ी अच्छा ऑफर है, छः महीने एक्स्ट्रा मिल रहे हैं हमें, अठारह महीने का सब्सक्रिप्शन मिल रहा है बारह महीने के प्राइस पे ही, ठीक है। तो कोड आपका PURNIMA10 रहेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अगर आप ख़रीदना चाहते हैं तो। ओके बच्चों, एंड आपका आज क्लाइमेट वाले चैप्टर में हम जो है अनअकैडमी पे लाइव है, अनअकैडमी पे कितने बजे है, आठ बजे है, जा लिंक उसका भी मिल जाएगा। आप लिंक को क्लिक करके नोटिफाई मी पे प्रेस कर देना, जिस टाइम मैं लाइव आऊँगी तो आपको जो है नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और आज हम मानसून के बारे में प्रॉपरली पूरा पढ़ेंगे। ओके बच्चों, thank you, have a nice day, may God bless you. अगर वीडियो अच्छा लगा है, पढ़ाने का तरीका अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, have a nice day.